नमस्कार दोस्तों, TIWARY CLASSES में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैथिल कथाकार HARIMOHAN JHA द्वारा रचित एक बहुत ही महत्वपूर्ण कहानी पांच पत्र, इसका कथासार और इसमें निहित जीवन दर्शन, इसको चर्चा करेंगे। तो पहले कथासार इसको समझ लेते हैं। पांच पत्र विषय वस्तु और शिल्प रचना की विलक्षणता की दृष्टि से HARIMOHAN JHA की एक उत्कृष्ट कहानी है। इसमें मध्यवर्गीय मैथिल नागरिक के 40 वर्षों के दाम्पत्य जीवन में प्रेम की समाप्ति के दार्शनिक पहलू को प्रस्तुत किया गया है। यह कहानी पत्र शैली में लिखी गई है। इसमें 10-10 वर्षों के अंतराल पर एक मैथिल पति द्वारा अपने पत्नी को एक-एक पत्र लिखा गया है। पहला पत्र जनवरी 1919 को देवकृष्ण ने दरभंगा से आचार्य की परीक्षा देने के दौरान लिखा था। अर्थात देवकृष्ण जो इस कहानी का नायक है, वो जब कॉलेज में था उस समय पत्नी को लिखा था, जब नई-नई शादी हुई थी। उस पत्र में पत्नी को प्रियतमे का संबोधन दिया था। पत्नी द्वारा लिखी हुई चार पंक्तियों को 400 बार पढ़ने की उमंग थी। हर अनुच्छेद में पत्नी के लिए प्रेम भरे संबोधन थे। निर्वाह हेतु पिता से पैसे जो मिले थे तो उसी को बचत कर उन्होंने पत्नी के लिए चंद्रहार भी बनवा लेते हैं। अगले 10 वर्षों में देवकृष्ण अब हथुआ संस्कृत विद्यालय में नौकरी शुरू कर देते हैं। बाल बच्चेदार हो जाते हैं तो प्रेम और समर्पण का उल्लास काफ़ी कम हो चुका होता है। 10 वर्ष पहले प्रेम की उष्मा ऐसी थी कि अपने पत्र के भीतर पत्रोत्तर के लिए लिफाफा भी भेजते थे। अब बेटी के गौरी पूजन हेतु साड़ी भेजने, तो कभी बेटे के स्कूल जाने की चिंता, कभी पत्नी के स्वास्थ्य की चिंता, पत्नी को कुछ दिनों बाद अपने पास बुला लेने का आश्वासन, होली के अवकाश में गांव आने की संभावना, न आने की स्थिति में मनी ऑर्डर भेजने से संबंधित बातें ही अब वो चिट्ठी में लिखे। तो दो पत्र हो गया। अब तीसरा पत्र, अगले 10 वर्ष बाद तीसरा पत्र जाता है तो संबोधन समाप्त हो जाता है। जैसे पहले वाला में प्रियतमा बोल के संबोधन किए थे, अब तीसरा पत्र में अब संबोधन समाप्त। इस पत्र में सिर्फ घर परिवार से जुड़ी समस्याओं और धन की कमी की चिंता ही जताई गई है।
चौथा पत्र फिर दस वर्ष बाद लिखते हैं, जो बिना किसी संबोधन के आशीर्वाद से शुरू होता है और बिना किसी संबंध के देवकृष्ण पर खत्म होता है। इस पत्र में देवकृष्ण ने बीते जीवन का लेखा जोखा, पत्नी को उपदेश, बेटे के आचरण पर क्षोभ आदि बातों का उल्लेख किया है। शुरू से अंत तक कहीं भी प्रेम और अनुराग की झलक भी नहीं मिलती। अर्थात किस तरह से जिंदगी बदल जा रहा है उसी को दिखाया जा रहा है। ये चौथा पत्र हो गया। अब है पांचवा पत्र। अगले दस वर्ष बाद पांचवा पत्र बेटे को संबोधित करके उपदेश शैली में लिखा है। इस पत्र में बेटे बहू की प्रशंसा और पत्नी के आचरण पर क्षोभ है। अर्थात अब ये बदल गए। पहले वो बेटे पर नाराज होते थे और पत्नी से काफ़ी ज़्यादा प्रेम करते थे, अब थोड़ा उल्टा हो गया। इस पत्र में बेटे बहू की प्रशंसा कर रहे हैं और पत्नी का आचरण पर क्षोभ व्यक्त कर रहे हैं। अपनी बीमारी के उग्र होने के साथ वीतराग भाव भी इस पत्र में दिखते हैं। कहानी की मार्मिकता यहाँ दिखती है जब पत्नी की बीमारी की जानकारी होने पर भी उससे मिलने आने को व्यर्थ का खर्चा मानना और उसे अपने पास बुलाने की ज़रूरत न समझना कहा गया है। कहानी का अंत अत्यंत दारुण है, जिसमें पत्र का अंत करते हुए देवकृष्ण लिखते हैं कि किसी दिन वृद्धा को कुछ हो जाए तो आप लोगों की बदौलत सदगति तो मिलेगी ही, मेरी तरफ से भी एक लकड़ी चिता में डाल दीजिएगा। ये अंतिम पंक्तियाँ पारिवारिक जीवन में पति पत्नी के प्रेम से खाली रिश्ते को दर्शाती है, जो आज के जीवन की सच्चाई भी है। अर्थात अंतिम समय में भी अगर पत्नी मर भी जाती है तो इन्हें लगता है कि बेकार हम खर्चा करके जाएं, उससे बढ़िया अपने बेटे को ही वो कह देते हैं कि जब चिता में मेरे नाम से भी एक लकड़ी चढ़ा देना। तो किस तरह से ये रिश्ते बदल जा रहे हैं। अब इस कहानी का जीवन दर्शन इसको समझते हैं। पांच पत्र कहानी रचनाकार की जीवन दृष्टि और समकालीन सामाजिक यथार्थ की समझ के कारण उल्लेखनीय बन गई है। चालीस वर्ष में एक नौजवान की अगाध अनुरक्ति विरक्ति में बदल जाना जीवन का सहज यथार्थ है। कथानायक नवविवाहित पत्नी के नाम एक पत्र दरभंगा से छात्र जीवन में लिखता है। पत्नी के नाम अन्य तीन पत्र हथुआ, संस्कृत विद्यालय से नौकरी के दौरान लिखते हैं और अंतिम पत्र बेटे के नाम वो काशी से लिखा गया, जहां कथानक जीवन का शेष भाग वैराग्य में बिता रहा है। पिछले पत्र में जिस बेटे को कपूत और अगले पत्र में उसे सपूत, वो जीवन संगिनी जिसको पिछले पत्र में मातृत्व की प्रतिमूर्ति कहा, उसे पूरे जीवन की दुखदाहिनी मातृत्व विहीन कुचेष्ट स्त्री और हरजाई का उदाहरण बना दिया। जिस स्त्री ने उनकी संपूर्ण गृहस्थी संभाली, बगैर किसी उलाहना और उपालंभ के उनकी प्रतीक्षा में पूरा जीवन बिताया, उसे रुग्णावस्था में देख आने के लिए तीस चालीस रुपये खर्च उन्हें निरर्थक लगा। यहाँ तक कि जिसकी मोहिनी मूरत देखने को पल पल लालायित रहने वाले और अपने रोजाना के खर्च से कटौती करते हुए जिसके लिए चालीस वर्ष पूर्व चंद्रहार बनवाने वाले पुरुष ने सब यात्रा तक में शामिल नहीं होने का बहाना गढ़ लिया। यह कहानी मध्यवर्गीय नागरिक के गृहस्थ जीवन में प्रेम और उष्मा की समाप्ति को रेखांकित करने के साथ जीवन रस की तरलता के बहाव की शिथिलता को भी दिखाती है, तो दूसरी तरफ मिथिला के स्त्री जीवन की निशंक और निरासक्त निष्ठा को भी मुखरित करती है। कहानी का क्षेत्र दरभंगा होने के बावजूद वास्तविक भौगोलिक क्षेत्र तो सार्वत्रिक है, अर्थात ये तो सभी जगह की कहानी है। स्त्री चेतना की दृष्टि से उपेक्षित अस्तित्व के प्रति स्त्री स्वर का कोई प्रतिरोध मुख या मुखर रूप दर्ज नहीं है, पर HARIMOHAN JHA ने स्त्री दशा का ऐसा चित्र दिखाकर मानवीयता के समाज में बचे सूत्र को दिखाना चाहते हैं। इस कथा की नायिका पूरी कहानी से अनुपस्थित होते हुए भी पूरी कहानी में उपस्थित है। कथानायक द्वारा अपनी हृदयेश्वरी को कुमाता में तब्दील होते दिखाना, नागरिक जीवन की पद्धति को उजागर करना ही लेखक का लक्ष्य है। कहानी का ताना बाना ऐसा है कि कहानी से कथानायिका अनुपस्थित होते हुए भी पारिवारिक जीवन की बुलंद और सफल समृद्ध इमारत खड़ी करने में नींव की पत्थर बनी है। लेखक ने इस बात का ध्यान रखा है कि इस सहनशीलता को पाठक नारी उत्पीड़न न मान ले। अपने प्रभाव में यह कहानी पांच परिच्छेदों में बंटे किसी बेहतरीन उपन्यास का सारांश दिखती है। इसका फैलाव एक संपूर्ण उपन्यास का फैलाव है, जिसकी परिणति मानव जीवन के चरम यथार्थ के चित्रण और गृहस्थ जीवन की दार्शनिकता को दिखाने के साथ सामाजिक जीवन के चरम यथार्थ को दिखाया गया है।
इस यथार्थ से पाठकों को परिचित कराने के लिए लेखक ने जिस प्रसंग और शिल्प की रचना की है, वो मनुष्य अपने ही गिरेबान को झांकने को विवश करता है। कहीं वो भी तो इसी तरह अपने परिचायक जीवन से दूर नहीं होता जा रहा है। इसके नायक देवकृष्ण का पत्नी और परिवार के प्रति इस अनुराग में इस कमी का कारण क्या है? यह मानव जीवन के उस कठोर सत्य से साक्षात्कार है जिसे मनुष्य शुरू शुरू में नहीं समझ पाता है। यह कहानी स्पष्ट करती है कि किस तरह परिवार की जिम्मेदारियां पति पत्नी के बीच के प्रेम और एक दूसरे के प्रति अनुराग को कम करते करते अंत में समाप्त कर देती है। संतानवती होने पर हर स्त्री का प्यार बंट जाता है। स्वभावतः वह प्यार पति के हिस्से से कटता है और संतान के लालन पालन हेतु पति को दायित्व बोध पत्नी ही कराती है। स्वाधीन होने के अभ्यासी बैल के कंधे पर जब पहली बार जुआ रखा जाता है, तब प्रारंभ में गुदगुदी और बाद में बेचैनी महसूस होती है। देवकृष्ण और उनके जैसे तमाम गृहस्थ का यही हाल होता है। प्रेम की उष्मा के साथ शुरू हुई गृहस्थ जीवन की कथा की विरक्त परिणति जीवन के यथार्थ को इसी तरह रेखांकित करती है। तो इस प्रकार आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर कर सकते हैं। चैनल में नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस वीडियो में मेरे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।